हेलो नमस्कार, वेलकम आप सभी का फिर से आपके हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। अगर आपके पास दसवीं और ITI पास है तो ये वीडियो ज़रूर देख सकते हैं और आप लोग इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं। bsf में अगर नौकरी करना चाहते हैं कांस्टेबल के लिए तो ITI वाले विद्यार्थियों के लिए बड़ी अच्छी खबर आ चुकी है। आप लोगों के लिए मैं पूरी अपडेट दूंगा। 18 से 30 वर्ष तक के विद्यार्थी या फिर इससे कम तक के विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ ही हम बात करेंगे, बिल्कुल ऑनलाइन होगा, फॉर्म कैसे भरेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, उसके बाद भी मैं आप लोगों के सामने रखने वाला हूं। तो दोस्तों BSF ग्रुप सी की requirement 2021 apply online for constable के पदों पे वैकेंसी अपडेट कराई गई है, जिसमें भारत के सभी स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि अगर आप इसकी नौकरी करना चाहते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं करना चाहते तो फिर भी आप अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों मैं आपसे एक बात कहूँगा, अगर आपको पसंद आए तो अच्छी लगे तो अच्छा उसे करना, अगर ना अच्छी लगे तो भी मत करना, क्योंकि आप लोगों के लिए एक छोटी सी सूचना है। सूचना के साथ मैं वीडियो की शुरुआत करूँगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो भाई साहब एक बार लाइक ज़रूर कर देना, और अगर वीडियो अच्छा ना लगे तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, क्यों अच्छा नहीं लगा इसका सजेस्ट हमें ज़रूर दीजिएगा। साथ ही अब अपन बात करें इसके विज्ञापन के बारे में, तो इस विज्ञापन की पूरी डिटेल्स में बात करूँ तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके प्राप्त कर सकते हैं और यहीं से आप लोग इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं। इसमें टोटल वैकेंसियों की बात करें तो दोस्तों महिला और पुरुष दोनों इसमें आवेदन करेंगे तो 72 इसमें टोटल वैकेंसियाँ अपडेट कराई गई है। और आप लोगों को तो इतना पता ही होगा कि bsf क्या होता है, bsf के किस तरीके की जॉब होती है। इसमें बात करें तो ये जो जिस इसमें कांस्टेबल की ग्रुप सी की वैकेंसियाँ निकाली गई है, इसमें आप लोगों को जो अलग-अलग ट्रेड है और फीमेल है, मेल है, इंडियन भारत के सभी स्टूडेंट हैं, उनके लिए यहाँ पे निर्धारित की गई पोस्टों पे ही अप्लाई कर पाएगा। जैसे कि वो एससी का है तो एससी का ही, ओबीसी, जनरल जो भी जिस कैटेगरी में है तो वो सभी अपनी अपनी पोस्ट पे अपनी अपनी कैटेगरी के आधार पे आवेदन कर सकते हैं। और इसे आप लोगों को बता दें कि आप लोग इसे ऑफलाइन नहीं कर सकते जमा, बिल्कुल ऑनलाइन ही जमा कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिएगा, इसमें अपन बात करें कांस्टेबल सेमरस और general constable operator, mechanical constable, lineman constable, ये सब के कांस्टेबल यहाँ पे अलग-अलग दिए हुए हैं। उनतीस हज़ार, पच्चीस हज़ार और इक्कीस हज़ार रुपये आपकी सैलरी होगी, यानी कि इसके अनुसार आपकी सैलरी या ग्रेड पे के अनुसार आपकी सैलरी बढ़ाई जाती रहेगी। इस, इसी दौरान अपन बात करें तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और इसकी वेबसाइट पे जाके आप लोग विजिट करेंगे, वो देखेंगे आगे। लेकिन अभी अपन विज्ञापन की बात करें तो विज्ञापन को ही क्लियर कर लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा ओनली फॉर दूसरे नंबर के जो कॉलम है, पहले क्वालिफिकेशन और पोस्ट की बात की है। अब बात करें इसमें भारत के सिटीजन, भारत के सभी इंडियन सिटीजन होंगे वो अप्लाई कर पाएंगे। इसमें बात की जाए तो दोस्तों इसमें जो क्वालिफिकेशन होगी उसकी बात करें तो वो यहाँ पे अलग-अलग पोस्ट के अनुसार क्वालिफिकेशन निर्धारित की गई है। लेकिन यहाँ पे देख लीजिएगा 18 से 25 वर्ष तक का विद्यार्थी और कौन सी ट्रेड के लिए कौन सी ट्रेड के लिए नहीं है वो भी आगे देखेंगे। यहाँ पे बात करें तो S C S T category को रिजर्वेशन की सुविधा उपलब्ध करा रखी है। और यहाँ पे अपन बात करें तो जनरल को कौन सी कैटेगरी के लिए क्या होगा, कितना नहीं होगा, कितना रेगुलर बेस पे आ, जो सुविधा दी जाएगी, रिजर्वेशन की सुविधा दी जाएगी, वो चीज़ें यहाँ पे निर्धारित कर रखी है। तो यानी कि इस विज्ञापन में 25 पेज का एक पूरा विज्ञापन है और उसमें पूरी डिटेल्स दे रखी है। लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पे पोस्टों के बाद, आयु सीमा के बाद और अब एजुकेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिएगा जो ड्राफ्टमैन है ग्रेड थर्ड के अनुसार, तो इसमें डिप्लोमा सिविल ब्रांच का विद्यार्थी आवेदन कर सकता है अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो। अगर आपके पास 3 साल का डिप्लोमा है तो आप इन पोस्टों पे ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। अब एससी कारपेंटर की बात करें तो इसमें मैट्रिक पास विथ किसी भी इंस्टीट्यूट से ITI का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है और 3 ईयर का एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है, तभी आप लोग इसमें अप्लाई पर कर पाएंगे। कारपेंटर के अंदर 3 साल का एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है। अब एचपी यानी कि हेड कांस्टेबल में प्लम्बर की बात करें तो यहाँ पे प्लम्बर के लिए भी वही क्वालिफिकेशन मांगी गई है और बस इसमें ट्रेड प्लम्बर की होनी चाहिए और इसमें भी 3 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अब इसी दौरान हेड कांस्टेबल जिसकी बात करें तो इसमें 12वीं पास वाले विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं। कांस्टेबल जनरल ऑपरेटर की बात करें तो इसमें electrical, wireman, diesel mechanical, motor mechanical वाले विद्यार्थी के साथ अगर आपके पास ITI है और 3 ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सेंट्रल और गवर्नमेंट जॉब में सबमिट करवा सकते हैं। इसी दौरान अपन बात करें कांस्टेबल जनरल मैकेनिकल की तो इसमें भी वही पोस्ट हैं, डीजल मैकेनिकल और मोटर मैकेनिकल, और इसमें भी वही 3 ईयर का, यानी कि दोस्तों ये 72 पोस्टें निकाली गई है। इसमें सभी में 3 साल का एक्सपीरियंस इन दो जो आपकी ट्रेड है उससे संबंधित मांगा गया है। अगर आपके पास अप्रेंटिस है तो भी आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास किसी संस्था से आ, आ, जो एक्सपीरियंस है आपकी ट्रेड से संबंधित वो भी आप लोग यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे सभी के लिए ये अलग-अलग निर्धारित किया रख, कर रखा है। तो ये उम्मीद करूँगा कि ये पूरा समझ में आया होगा। इसी दौरान अपन आगे बात करें फिजिकल के बारे में, फॉर्म अप्लाई करने के बाद आप जानते हैं कि bsf में फिजिकल होता है और फिजिकल में क्या-क्या होगा ये भी आप लोग यहाँ पे क्लियर कर लीजिएगा। अगर आप महिला है तो एक सौ सत्तावन हाइट होगी आपकी और पुरुष हैं तो एक सौ वन सिक्स सेवन के आसपास आपकी चेस्ट होगा, ओ सॉरी हाइट होगी। अब इसी दौरान पुरुषों के हाइट चेस्ट की बात करें 80 या फिर 85 के आसपास होगी और वेट आपके अनुसार इसमें निर्धारित मेडिकल के अनुसार निर्धारित कर रखा है। इसी दौरान यहाँ पे जो इनका पोस्ट है उसके आधार पे यहाँ पे फिजिकल होगा और उनके आधार पे यहाँ पे आप लोगों को पोस्ट ट्रेड और पोस्ट के आधार पे यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये चीज़ भी आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। अब इसी दौरान आगे बात करें एप्लीकेशन और कॉन्टैक्ट, इसमें क्या होगा, क्या इसमें फॉर्म भरने के बाद फिजिकल होने के बाद फिजिकल अगर अपन क्लियर कर लेते हैं तो फिजिकल क्लियर करने के बाद क्या इसमें रिटन टेस्ट होगा? रिटन टेस्ट बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, रिटन टेस्ट भी होगा क्योंकि ये सेम है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं उस तरीके से, बस इसमें एक फिजिकल अलग से दिया हुआ है, तो फिजिकल पहले फिजिकल फिर एग्जाम, जिसमें इंग्लिश के बीस क्वेश्चन आएंगे और दो घंटे का पेपर होगा, जर्नल के क्वेश्चन आएंगे, तो ऐसे करके इसमें एक सौ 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 क्वेश्चन सौ मार्क्स का पेपर होगा। तो ये भी आप लोगों को क्लियर करना होगा। आपको बता दें कि आप लोग इसे जो एग्ज़ाम देंगे वो ऑनलाइन ही देंगे, यानी कि ऑफलाइन इसकी एग्ज़ाम नहीं होगी। अब ये अभी फ़िलहाल तो हो सकता है कि इसकी ऑनलाइन ही लगे और हो सके कि इसकी ऑफलाइन भी लगे, तो ये थोड़ी सी आप लोग क्लियर करेंगे। ये तो एक पहले फॉर्म भरने के बाद फिर एग्ज़ाम लगेगी, जब भी आप इसे क्लियर कर पाएंगे, या फिर आपका कोई दोस्त वगैरह दे के आया एग्ज़ाम तो उससे ज़रूर पूछ लीजिएगा। यहाँ पे देखिएगा पूरा सिलेबस दिया हुआ है हर एक ट्रेड के बारे में, हर एक पोस्ट के बारे में। अगर आपकी जो ट्रेड है उससे संबंधित क्वेश्चंस आएंगे, उसके आधार पे क्वेश्चंस लिए जाएंगे। रनिंग की बात करें तो जो मेल है एक पॉइंट यानी कि एक पॉइंट सोलह सौ मीटर की दूरी दस मिनट में करनी होगी, जबकि फीमेल को सोलह सौ मीटर की दूरी बारह मिनट में करनी होगी। और लॉन्ग जंप होगा चार फीट से तीन फीट होगा, और जिसमें अलग-अलग डिस्टेंस वाला होगा, छः फीट वाले दो लंबी कूद होगी, इनकी ये सब जंप होगा सात फीट वाला। तो ये चीज़ें आप लोगों को करनी होगी, तभी आप लोग इसमें अप्लाई नौकरी कर पाएंगे, अन्यथा आप लोग इसमें नौकरी नहीं कर पाएंगे। अब इसमें सवाल ये होता है कि पूरी डिटेल देखने के बाद आवेदन करने का पैसा कितना दिया जाएगा, और चलो पैसा तो दिया जाएगा, उसके साथ एप्लीकेशन आवेदन कब तक कर सकते हैं, ये तीन दो सवाल आप आपके बचे हैं, तो इसके मैं जवाब दूं तो दोस्तों आज हो चुकी है सोलह नवंबर और कल पंद्रह नवंबर थी, तो इसका पहला फॉर्म जो भरा गया था पंद्रह नवंबर से भरा गया था। अब इसका जो अगला फॉर्म भरा जाएगा, अंतिम फॉर्म भरा जाएगा उनतीस दिसंबर को भरा जाएगा। तो यानी कि इस चीज़ से आपको क्लियर हो चुका होगा कि भाई साहब पंद्रह नवंबर से उनतीस नवंबर दस दिसंबर तक आप लोग इसमें फॉर्म भर सकते हैं। रात को बारह बजे तक एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपये होगी। S C S T category को यहाँ पे किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं देना, बिल्कुल फ्री होगा और ये आवेदन कर सकते हैं और इसे जमा करवा सकते हैं। कहाँ पे एग्ज़ाम होगी आपकी वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। गुवाहाटी, कोलकाता, हैदराबाद, जयपुर, जोधपुर, बेंगलुरु, गांधीनगर, इंदौर, जम्मू, इन जगहों में आपकी एग्ज़ाम होने के चांसेस हैं। तो ये एग्ज़ाम सेंटर चूज कर लीजिएगा, आवेदन कर दीजिएगा। अब बात करें अपन आवेदन के बारे में, तो ये देखिएगा अप्लाई here पे मैंने क्लिक किया और अपना ही हेयर पे मैंने क्लिक करते एक नया टाइप ऑफ ओपन होगा जिसमें कुछ नहीं करना, आपको अपना प्रत्यक्ष का जो भी नाम है वो यहाँ पे फिल करें और मोबाइल नंबर तो होंगे आपके पास, अगर नहीं है तो मोबाइल नंबर ज़रूर ले लीजिएगा। साथ ही हम यहाँ पे बात करें ईमेल वाले नंबर, ईमेल है तो ईमेल भी रखनी होगी। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा और एक ओटीपी आपके ईमेल पे प्राप्त होगा या आपके कॉन्टैक्ट पे प्राप्त होगा, वो यहाँ पे सबमिट करना होगा। वो सबमिट करके आपके पूरी डिटेल से फिल कर पाएंगे। तो चलिए ये इसका विवरण है। उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अब मैं आप लोगों से यही कहूँगा भाई साहब, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, thank you, और सब्सक्राइब नहीं करना भूलिएगा। देखिएगा, मैं आपसे इतनी सी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर नहीं करते उसका रीज़न बताएं, और करते हैं तो अच्छी बात है, नहीं करते उसका ज़रूर रीज़न बताएं। Thank you, जय हिंद दोस्तों।